दोस्तों आप इस स्क्रीन पर जिस सक्स को देख रहे हो यह वही सक्स है जिसने अदानी गुरुप के 10 दिन के अंदर 10 लाग क्रोड रुपय का नुक्सान करवाया गोतम अदानी जो की दुनिया के सबसे अमीरों में थर्ड नमबर पर थे एक ही जटके में इस सक्स ने अदान पर में हम यह वीडियो में आपको बताएंगे आखिर यह सक्स कौन है आप हमारी वीडियो देखते हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल ट्रू वारल स्टोर्य को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलिज सब्सक्राइब कर लीजेगा दोस्तों यह जो स्क्रीन पर सक्स है यह देख रहे हैं आप सक्स है नाथन एंडर्सन इसने 2017 में न्यू यॉर्क सिटी में एक कंपनी बनाई और इस कंपनी का नाम रखा हिंडन्बर्ग रिसर्च ही नाम क्यों रखा इसके पीछे यह वताया जाता है कि माई 1937 को जर्मन का यर्शिप एल जेट 129 हिंडन्मर जिसमें 97 में लोग थे उस यर्शिप हिंडन्मर का अमिर्का के मैंचेस्टर टाउन्सिप न्यू जर्सी में एक्षिएंट हो गया था जिसमें काफी लोग माले गए थे एक्षिएंट की जब जांच होई तो जांच में यह सामने आया कि वह एक यानि human mistake थी human mistake को रोका जा सकता था इसी को ध्यान में रखते हुए इन्हों ने यह company बनाई है नाथन एंडर्सन के दिमाग में यह आया कि हम जो बड़े बड़े financial disaster होते हैं बड़ी बड़ी धोगध़ियां होती है पूरे वर्ड के अंदर बड़ी बड़ी कंपनिया है जो के किस तरह से लोगों के साथ धोगध़ि करके पैसा कमाती है इन्हीं चीजों को उजागर करने के लिए इन्हों ने यह company बनाई है जो की बड़ी बड़ी कंपनि की जो financial activities है उन पर निगाह रखती है और निगाह रखने के बाद पूरा बहुत दिनों तक उसका investigation करती है उसके बाद रिपोर्ट तयार करती है और वो से रिपोर्ट को यह पब्लिस करते हैं और पब्लिक को बताते हैं कि दीए फला company ने क्या-क्या धोगध़िया किया है औ अपनी जो रिपोर्ट है इसको पब्लिस करती है इसी सिलसिले में इन्होंने अधानी group के लिए एक report बनाई और अधानी group क्या क्या कर रहा है किस्तरह utilize पब्लिक को दोकध़ई कर रहा हैं और कितनी श्यांग कम्पनिया वना रखी है और उनके जो अधानी गोरे रिस्तधार को पब्लिस किया है हिंडवगर इस ने लोगल हेल्थ निकोला कांड़ी और लॉड्स टाउन जैसे कंपनियों की धोगध़ी को जाकर करके पब्लिक किया है मैं आपको बता दू यह कंपनी शॉर्ट सेलिंग का काम भी करती है दोस्तों आप कॉमेंट में लिखकर बताईएगा कि यह जो कंपनी इस थरह का काम करती है कि अच्छा काम करती है जो कि पब्लिक का जो पैसे डूब ना हुआ होता है जो गलत काम करती है कंपनिया उसके बारे में खुलासा करती है यह कंपनी गलत काम करती है कि पब्लिक का पैसे को डूब होने से बचाती है अब हमें नीचे कोमेंट में लिख कर जरूर बताईएगा थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो